दोस्तों आज मैं अपनी एक फेवरेट strategy आपसे शेयर करने वाला हूं जो किसी भी टाइम फ्रेम पे काम करेगी, किसी भी तरह के स्विंग ट्रेड के लिए काम करेगी, बहुत पैसा बना के देगी, जबरदस्त पैसा बना के देगी। आपको करना क्या है, इस वीडियो को पूरा देखना है, अंत तक देखना है, ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो। एक भी स्टेप मिस हो, अगर आपने अपनी ओवर स्मार्टनेस दिखाई कि हाँ ठीक है ये तो कर ही लूंगा मैं, तो शायद आपके हाथ से गेम छूट जाएगा। इस strategy के बेसिस पे चाहे आप Nifty ट्रेड करें, bank Nifty ट्रेड करें, इंटरनेशनल मार्केट्स ट्रेड करें, कुछ भी ट्रेड करें। दोस्तों ये ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म है जिसको मैंने FYERS के साथ ट्रेडिंग पैनल को क्लब किया है, ठीक है। तो बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। ट्रेडिंग पैनल को कैसे क्लब करना है, ये ट्रेडिंग पैनल पे जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको अपने उससे लॉग इन करना होगा। FYERS का आपको नीचे बटन दिखाई देगा, कनेक्ट पे आप क्लिक करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। आपको अपनी यूजर आईडी पासवर्ड देनी है और इतनी ही देर में वो आपके FYERS के टर्मिनल को ट्रेडिंग व्यू के साथ बिल्कुल मैप कर देगा। तो ये हुआ एक ज़बरदस्त फीचर ट्रेडिंग व्यू का। अब strategy क्या है, इसके लिए क्या सेटअप चाहिए, बहुत जरूरी है। चलिए स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और मजा आने वाला है। प्लीज strategy को पूरा देखना, बैक टेस्ट करना। बैक टेस्ट करने के लिए ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म का बैक टेस्टिंग बहुत ही जबरदस्त है। अभी FYERS के साथ में बीटा फेज में है, जैसे ही ये चीज़ कंफर्म होगी, आपके पास जो हज़ारों रुपए ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म्स पे खर्चने पड़ते हैं, आपको एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने के लिए वो नहीं देना पड़ेगा। तो उस वीडियो को आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है strategy. इसमें डिसिप्लिन की बात करेंगे, मनी मैनेजमेंट की बात करेंगे और कैसे टेस्ट करना है, कैसे इसके ऊपर में प्रैक्टिस करनी है, सब चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। तो अगर बिगनर हैं तो भी वीडियो आपके लिए, प्रो हैं फेल कर रहे हैं तो भी वीडियो आपके लिए, तो प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलो चलते हैं चार्ट के ऊपर में, देखते हैं क्या है strategy में। दोस्तों सबसे पहले हमें अपनी लाइफ से नॉइस को कट करना चाहिए। जो चीज़ आपको पसंद नहीं है उसको हटाओ। नॉर्मल कैंडल सिक्स में एक नॉइस भरी होती है, क्योंकि यहाँ पे आपको कभी-कभी ये बड़ी-बड़ी रेड कैंडल्स आपको डरा देती हैं। आपको ये समझ में नहीं आता कि इस कैंडल के ऊपर में आपको क्या करना है, क्या बने रहना है या निकल जाना है, क्या वाकई यहाँ से शॉर्ट करना शुरू करना है या वाकई यहाँ से बाय करना शुरू करना है, क्योंकि कैंडल तो रेड है, बाय कैसे करेंगे। तो इस strategy में जो नॉइस है उसको कट करते हैं। सबसे पहले हम काम करते हैं अपने नॉइस को कट करने का, और हम जाते हैं नॉर्मल कैंडल्स की बजाय हम जाते हैं हैकेनेशी के ऊपर में। अब हैकेनेशी इतनी ब्यूटीफुल कैंडल्स हैं, इतने अच्छे से नॉइस को कट कर देती हैं कि आपका ट्रेड बेहद ज़्यादा आसान हो जाता है। हैकेनेशी को ऐसे यूज़ करना है, उसके ऊपर वीडियोस मैंने बना के रखी है, चैनल पे जाइए प्लीज वीडियो को जरूर देखना। अभी आई बटन में उस वीडियो का लिंक भी आ रहा है और डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो को आपके लिए डाल दूंगा। सबसे पहले हैकेनेशी में आपको करना क्या है, आपको ऐसी कैंडल्स को चूज करना है जो आपको अलर्ट देंगी। अब सेटअप पहले पूरा कर लेते हैं। पहले सेटअप का पहला पार्ट है, हमने हैकेनेशी को लगाया। अब आपको तीन मूविंग एवरेजेस दिखाई दे रही है। ये तीन मूविंग एवरेज मेरी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट मूविंग एवरेज है, खासकर स्विंग ट्रेड करने के लिए, ट्राइड एंड टेस्टेड है। अब ये कौन कौन सी मूविंग एवरेज है, ये है 5 EMA, 8 EMA, 13 EMA। आपने बहुत सारी वीडियोस के ऊपर देखी होंगी, आपने मेरे चैनल पे भी ऐसी वीडियोस पहले भी देखी होंगी, बट ये कुछ डिफरेंट होने वाला है, तो थोड़ा टाइम दीजिए, तसल्ली दीजिए। अब यहाँ पे काम एग्जैक्टली कैसे करना है, एंट्री कैसे करनी है। अब कुछ लोग कहेंगे कि पोस्ट मार्केट में वीडियो बनाना बड़ा आसान है। जी हाँ, वीडियो बनाना आसान है, बट आपको अगर लाइव मार्केट में टेस्टिंग करनी है तो सुबह नौ से ग्यारह डेली मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर में लाइव स्ट्रीमिंग होती है asliscalper के ऊपर में। कुछ नया चैनल है और पहले चैनल के ऊपर भी आपने बहुत प्यार दिया था, नए चैनल पे भी आपके प्यार की वेट कर रहा हूँ। तो आइए डेली नौ से ग्यारह डेली पैसा बनाइए और जो strategy कहेंगे लाइव मार्केट में उसको ट्राई करेंगे, टेस्ट करेंगे, ताकि आपके जो मिथ हैं कि बाजार में स्ट्रैटेजीज काम नहीं करती, स्ट्रैटेजीज बदल लेनी चाहिए, ये काम नहीं करता, वो काम नहीं करता, सब कुछ काम करता है। शर्त है आपका मनी मैनेजमेंट, शर्त है आपकी डिसिप्लिन, शर्त है आपकी अच्छी आदतें। अगर आप एक एक मिनट में strategy चेंज करेंगे तो कोई ना कोई strategy फेल होगी ही होगी। प्रॉब्लम ये होती है कि जब पहली बार किसी strategy पे हमें लॉस होता है, हम strategy को बदल देते हैं, रिफाइन करने की कोशिश करते हैं, हमको लगता है कि हाँ कुछ नया मिल जाए जिसमें पैसा बनने लगे। बट अगर आप एक ही strategy के ऊपर में एक अच्छा सा रिस्क रिवार्ड रेशो के साथ काम करते हैं तो खराब से खराब strategy भी आपको पैसा बना के देगी। अब यहाँ पे पहला स्टेप है हेकेन कैंडल्स, दूसरा सेटअप है आपको तीन मूविंग एवरेजेस लगानी है एक्सपोनेंशियल फाइव एट थर्टीन। अब मैंने फाइव एट थर्टीन क्यों चूज किया है? Five eight thirteen are Fibonacci numbers. अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट आपको नहीं लगानी आती है तो ये तीन मूविंग एवरेजेस आपको फिबोनाची का काम करके देंगी बहुत ही बढ़िया तरीके से। अब काम कैसे करना है, ये किसी भी time frame पे काम करेगा। मैंने आवरली time frame लगाया स्विंग के लिए, इसको पांच मिनट पे भी देखेंगे, एक मिनट पे भी देखेंगे, वन डे पे भी देखेंगे, वन वीक पे भी देखेंगे, वन मंथ पे भी देखेंगे। तो पूरी क्रॉस चेकिंग करके जाएंगे, पूरा वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। और Nifty के अलावा bank Nifty पे देखेंगे, डाउ जोन्स पे देखेंगे, आप जिस पे कहेंगे उस पे देखेंगे, बिटकॉइन पे भी देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है, सिग्नल क्या आता है, सिग्नल आपको चाहिए ऐसी कैंडल्स। किसी भी ट्रेंड में जब अगेंस्ट आपको कैंडल मिलती है, फॉर एग्जांपल ये अप ट्रेंड चल रहा था एज पर दी हैकेनिशी कैंडल्स, तो जब आपको अलर्ट कैंडल, ये अलर्ट डॉजी जो कैंडल होती है दूसरे कलर की, अगर ग्रीन कैंडल्स की सीरीज थी तो रेड कलर का डॉजी आपने फाइंड किया, ये आपका अलर्ट कैंडल हुआ, मतलब यहाँ पे अलर्ट होना शुरू हो गया। अब हैकेनिशी की ब्यूटी क्या है कि जो दूसरी कैंडल होती है वो हमेशा से प्रीवियस कैंडल के मिड पॉइंट से ही बनती है। देखिए ये अगर देखेंगे पिछली कैंडल की बॉडी के मिड पॉइंट से बनी है। अगर आपकी नेक्स्ट कैंडल में विक नहीं है और वो बियरिश कैंडल फॉर्म हो रही है तो आप उस कैंडल के खत्म होने से कुछ देर पहले भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो प्रीवियस कैंडल की जो बॉडी है उसके मिड पॉइंट से नेक्स्ट कैंडल फॉर्म होगी ही होगी। ये ब्यूटी है हैकेनिशी की, पहले से ही पता लग जाता है। जब आपकी बियरिश कैंडल क्लोज हो जाती है तो साथ में अब आपको ये देखना है कि आपका ट्रेड तो इनिशिएट हो गया। अगर आप यहां डर रहे हैं तो फाइव एट थर्टीन के क्रॉसओवर पॉइंट की वेट कीजिए, इस पॉइंट की, तो आपका ट्रेड यहां ना होगा यहां होगा। अब यहां से देखिए अठारह हज़ार छह सौ चौंसठ से बाजार गिरते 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 नीचे अठारह हज़ार पाँच सौ छप्पन तक आ गया। तो मोटा मोटा हंड्रेड पॉइंट्स की Nifty आपको ट्रेड करने को मिली। मतलब एक हार के time frame पे स्विंग में आपको हंड्रेड पॉइंट्स अगर आपको मिल रहे हैं, that means you are making five thousand rupees per day, पाँच हज़ार रुपये डेली बना सकते हैं। वहीं अब जब आपको दोबारा सिग्नल आपको कहाँ मिलेगा, दोबारा सिग्नल यहाँ मिला क्योंकि ये डाउन ट्रेंड था, खत्म हुआ। खत्म होने के बाद में आपको यहाँ पे जब कोई बुलिश सेटअप कंप्लीट हो, जो हैकनिशी के हिसाब से है, ये बुलिश सेटअप यहाँ कंप्लीट होता है। अब बुलिश सेटअप इस कैंडल के ऊपर कंप्लीट होता है, यहाँ से जब आपको बाय का ट्रेड मिलता है और वहां पे अगर फाइव एट थर्टीन का क्रॉसओवर भी आपको दिखाई दे रहा है, फाइव एट थर्टीन का बुलिश क्रॉसओवर भी आपको दिखाई दे रहा है, तो ये बेस्ट हो जाती है। तो अगर आप जब तक क्रॉस डाउन या क्रॉस ओवर पे काम नहीं करते हैं, और अगर मान लीजिए ये बुलिश सेटअप है, देखो नॉर्मल कैंडल्स में और हैकनिशी कैंडल्स में डिफरेंस क्या आएगा। अगर मैंने यहीं पे नॉर्मल कैंडल्स लगा लिए हैं तो आपका बाइंग तो बन गई है, यहाँ पे तो आपको ट्रेड बड़ा अच्छा लग रहा है कि नेक्स्ट आपका गैप से भी ऊपर खुल गया, पर उसके अलावा आपको बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स होंगे जहां पे आपको नॉइस दिखाई देगी, आपको समझ में नहीं आएगा कि ये वाली रेड कैंडल के ऊपर निकल जाऊं क्या। फॉर एग्जांपल अप ट्रेंड में ये कैंडल आई तो आप डर के निकल जाएंगे। अगर प्राइस सेक्शन में आप जानते हैं फाइव एट थर्टीन है, तो आप ये जब भी जो सबसे नीचे वाली मूविंग एवरेज है वो एक सपोर्ट का काम करेगी, उसके ऊपर वाली मूविंग एवरेज उससे ऊपर का सपोर्ट का काम करेगी, और सबसे जो छोटी मूविंग एवरेज है फाइव पीरियड की है वो आपको इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगी। तो आप सपोर्ट के आसपास अपने स्टॉप लॉसेस को प्लान कर सकते हैं। बट अगर आपको ये रेड कैंडल में डरना ही नहीं है तो आपको सिर्फ हैकनेशी को साथ में चार्ट लगा के रखिए, दो चार्ट इकट्ठे लगा सकते हैं। तो देखिए ये कैंडल जो बेरिश कैंडल थी वो एक कंटिन्यूएशन कैंडल बन जाती है हैकनेशी के अंदर में। यहाँ बहुत ही ब्यूटीफुल ट्रेड मिलता है। देखिए bank Nifty पे काम करता है कि नहीं करता। bank Nifty पे भी देखिए किसी भी चीज पे काम करेगा। यहाँ पे बेरिश सेटअप है, बेरिश सेटअप पे फाइव एट थर्टीन का डाउनवर्ड क्रॉसओवर है, क्रॉस बिलो कह सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक बढ़िया ट्रेड मिलता है फोर्टी फोर थाउजेंड से bank Nifty का शॉर्ट करके यहाँ तक फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड मतलब फाइव हंड्रेड पॉइंट्स का आपको bank Nifty में ट्रेड मिल रहा है कहीं पे भी। ये अगर आप अर्ली चार्ट पे काम नहीं करते, आप पांच मिनट के चार्ट पे काम करते हैं। देखिए पांच मिनट पे कैसे काम करता है ये फाइव एट थर्टीन का जब आपका क्रॉसओवर नहीं हो पा रहा है, तीनों मूविंग एवरेज आपस में लिपटी हुई हैं, तो यहाँ पे अच्छे अच्छे लोग ट्रेड नहीं लेते हैं। हैकनेशी आपको ये बताएगी कि हैकनेशी का ये अलर्ट था, ये आपका कंफर्मेशन था, तो यहां से आपका पूरा पूरा सेल ही चल रहा है क्योंकि ये सारी कंटिन्यूएशन कैंडल्स हैं बेरिश ट्रेंड की। ये सारी कंटिन्यूएशन कैंडल्स खत्म होती हैं इस कैंडल के आसपास आके जब आपको फिर से एक अलर्ट मिलता है, अलर्ट मिलता है, कंफर्मेशन मिलती है आपको फिर से, और यहाँ पे आपका ट्रेड इनिशिएट हो जाता है। और उसके बाद देखिए कितना मजा आता है, यहाँ पे क्रॉसओवर भी आपको मिला forty three thousand seven forty three पे, और बाजार ने नेक्स्ट टाइम बेरिश सेटअप दिया forty three thousand nine ninety eight पे, मतलब फोर्टी फोर थाउजेंड ऑलमोस्ट, मतलब यहाँ से आपको फिर से तीन सौ पॉइंट के आसपास bank Nifty के ट्रेड करने को मिले हैं। ये पांच मिनट पे है। तीन मिनट पे देखिए, क्या तीन मिनट पे भी ऐसा कुछ मिलता है? तीन मिनट पे ब्यूटीफुली काम करता है, ब्यूटीफुली। कितने बड़े बड़े ट्रेड्स आपको मिल रहे हैं। देखिए एक मिनट पे जो लोग स्कैल्पर्स हैं, एक मिनट का टाइम फ्रेम मुझे बड़ा पसंद आता है। देखो कितना जबरदस्त है। यहाँ पे भी देखो एक बुलिश ट्रेंड के अंदर में ये अलर्ट मिला आपको, अलर्ट मिला एक मिनट का है ना, साठ सेकंड का टाइमर लगा सकते हैं FYERS के टर्मिनल पे ऊपर आ जाके आखिरी की दस सेकंड में कंफर्मेशन हो जाती है कि भाई नेक्स्ट कैंडल कैसी खुलने वाली है।
नेक्स्ट कैंडल बियरिश खुली, आप इस कैंडल पे ट्रेड अगर नहीं भी ले रहे हैं तो आप इस कैंडल पे यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं आखिरी के 10 सेकंड में इस कैंडल के क्लोज होने पे। तो मतलब आपका ये बेरिश ट्रेंड कंटिन्यूशन है, ये सब होल्ड होल्ड योर ट्रेड्स है, होल्ड योर ट्रेड्स, क्योंकि जितनी भी इनडिसीजन कैंडल्स होती हैं वो होल्ड योर ट्रेड्स होती हैं। और आप देखेंगे कितना अच्छा यहाँ पे इस कैंडल ने आपको अलर्ट दिया, फाइव एट थर्टीन का crossover, bang on bang on. देखिए 43,794 से, और नेक्स्ट अलर्ट कहां पे आता है? नेक्स्ट अलर्ट आता है बिल्कुल टॉप पे 44,060 पे। जबरदस्त जबरदस्त 300 पॉइंट्स का ट्रेड bank Nifty के अंदर में एक मिनट की कैंडल पे नॉन स्टॉप। और फाइव एट थर्टीन की ब्यूटी देखिए कितना जबरदस्त सपोर्ट लेती हुई चल रही है। और यहीं पे अगर मैं इसको कैंडल्स पे लगा दूं तो कैंडल्स पे आपको कहीं ना कहीं जब भी रेड कैंडल आएगी आप सोचेंगे निकल जाऊं क्या, निकल जाऊं, यहां निकल जाऊं, यहां निकल जाऊं। बट अगर फाइव एट थर्टीन को नॉर्मल कैंडल्स पे भी आप प्लांट करते हैं तो यहां पे भी ये सपोर्ट का काम करती है बहुत ही जबरदस्त तरीके से। अब देखिए एस एन पी 500 के ऊपर काम करती है क्या? एस एन पी 500 के ऊपर भी काम करती है। जहां आप इस strategy को लगाना चाहेंगे वहां ही काम करेगी। आप एस पी वाई पे काम करके देखिए, मोस्ट ट्रेडेबल है, मोस्ट ट्रेडेबल, ठीक है। आप देखिए टैक्स पे देखिए, टैक्स फ्यूचर्स लोग देख ट्रैक करते हैं, समझ में आता है ना कि जर्मनी क्या कर रहा है, नहीं कर रहा है। बिटकॉइन को देखिए, बिटकॉइन के ऊपर जो बिटकॉइन के ट्रेडर्स हैं, जबरदस्त strategy है। एक strategy सभी अंडरलाइंग पे, सभी कंट्रीज पे काम करती है, क्योंकि सब प्राइसेस हैं। और मैं क्या कहता हूं, stock market is just number game. ये नंबर गेम देखना है तो सुबह नौ से ग्यारह डेली मिलो, डेली ट्रेड करो मेरे साथ में, डेली लाइव मार्केट को स्टडी करेंगे, जो strategy कहोगे वो टेस्ट करेंगे लाइव मार्केट में, कोई बैक टेस्टिंग नहीं, front testing, forward testing, live testing. दोस्तों 20 साल से बाजार में हूँ, 20 साल से ब्रोकिंग इंडस्ट्री को सर्व किया है और बाजार में बहुत पैसा खराब किया है, लोगों को खराब करते हुए देखा है। जो डिसिप्लिन की मैं बात कर रहा था वो डिसिप्लिन क्या आता है दोस्तों? जिस डिसिप्लिन की मैं बात कर रहा था आपसे, वो डिसिप्लिन है मनी मैनेजमेंट। सबसे पहली बात, अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो आपको पूरा पैसा अपनी कैपिटल का कभी भी options trading में नहीं लगाना। ये सोच के पैसा बाजार में नहीं लगाएंगे कि मैं पैसा डबल कर दूंगा, मेरे ऊपर ईएमआई चल रही है, मुझे बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा इकट्ठा करना है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, सोशल, फाइनेंशियल, इमोशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, वो बाजार से पूरी नहीं होंगी। अगर आप बाजार में पूरा पैसा ऑप्शंस में लगा के आपने देखा किसी का स्क्रीनशॉट, अगर आपको लगा यार उस बंदे ने 2 लाख कमाए, 5 लाख कमाए, 10 लाख कमाए, तो क्या आप कमा सकते हैं? क्या आप उस कैपिटल से काम कर रहे हैं जो सामने वाला ट्रेडर काम कर रहा है? जी नहीं, सबकी अपनी अपनी capital. Most of the traders मैं देखता हूं इस बाजार में जो न्यूबीज आते हैं, किसी को देख के, किसी से इन्फ्लुएंस होके, वो बाजार में 10,000, 20,000, 50,000 से स्टार्ट करते हैं और मांगते मांगते लोगों से बोरो करना स्टार्ट करते हैं, लोन ले लेते हैं, बैंक से पैसा निकालते हैं, मम्मी डैडी से ले लेते हैं, कुछ ज्वेलरी गिफ्ट, कुछ ज्वेलरी को बैंक्स में प्लेज कर देते हैं जिसके अगेंस्ट पैसा लेके आते हैं लोग। आपको ये सब नहीं करना। तो पहली चीज़ है आपको अपने पैसे से काम करना है। आपकी जेब में 5,000 है, 5,000 में भी ऑप्शन की जा सकती है, 10,000 में भी ऑप्शन की जा सकती है। बट अगर वो ट्रायल के लिए 5,000 10,000 लेके आए तो ठीक है, चलेगा। अगर आपकी कैपिटल 5 लाख है तो आप सोचते हैं 5 लाख से ऑप्शंस में काम करके मैं उसको 10 लाख बना दूंगा, 20 लाख बना दूंगा, हाँ हो सकता है अगर आप एक अच्छे ट्रेडर हैं। बट अगर आप बिगिनर हैं, बिगनर मतलब बिगनर कभी भी आप ये नहीं हो सकता कि कुछ सालों के एक्सपीरियंस से आप बिगनर बनेंगे। बिगनर बनेंगे ये देखने के लिए कि क्या आप कब से काम कर रहे हैं, क्या आपके स्टॉप लॉसेस हिट होते हैं, क्या आपको स्टॉप लॉसेस क्यों हिट हो रही है मालूम है, क्या टारगेट आपने क्यों अचीव किया ये मालूम है, क्या आपका सेटअप जिस पे आप काम कर रहे हैं आप उसको बार बार चेंज कर रहे हैं। अगर ये सब चीज़ें कर रहे हैं तो आप बिगिनर ही हैं। प्रो क्या करता है, प्रो के पास मल्टी स्क्रीन सेटअप होता है। मल्टी स्क्रीन सेटअप में एक विंडो में ये खुला होता है, एक विंडो में वो खुला होता है, ऑप्शन चेन की स्टडी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। प्रो बनने में खर्चा भी लगता है भाई, कैपिटल बड़ी होती है, पूरा सेटअप के साथ काम करते हैं। पूरे सेटअप के साथ जब सिग्नल्स मिलते हैं ना तब मजा आता है काम करने का। तो अगर आपके पास सेटअप की कमी है, जो फिजिकल सेटअप होता है जिसमें आपके मल्टी स्क्रीन सिस्टम्स हो सकते हैं, वो भी सेटअप का हिस्सा है। आपके पास कैपिटल की कमी है, वो भी एक सेटअप का हिस्सा है। अगर आपके सब चीज़ें कम हैं तो आप प्रो नहीं हैं, आप बिगिनर हैं या एमेच्योर हैं या प्रैक्टिशनर हैं, जैसे आप कहें अपने आप को जो नाम देना चाहें। तो प्लीज़ सबसे पहले आप ये समझिए कि आप प्रो हैं या बिगिनर हैं या इंटरमीडिएट हैं, ठीक है। अगर आप इंटरमीडिएट और बिगिनर हैं तो आपको बहुत कम कैपिटल से स्टार्ट करना है, number one. Number two, don't change your strategies every now and then. आप रोज रोज नया इंडिकेटर प्लान नहीं कर सकते। मैं आपको इस चैनल पे इतनी सारी स्ट्रैटेजीज दे दूंगा जो मैंने अपनी लाइफ में टेस्ट की हैं, एक एक strategy पे मैंने पैसा बनाया है। आज मैं ऑप्शन डेटा की क्लासेस लेता हूँ, ऑप्शन चेन की क्लासेस लेता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है सुप्रीम जो एनालिसिस है वो ऑप्शन चेन एनालिसिस से निकल के आता है। उस पर जाने पे प्रो बनने में टाइम है। स्टार्टिंग आप इंडिकेटर से कीजिए, सेटअप से कीजिए, मजा आने वाला है। But don't change your strategy every now and then. Number three, आपको कभी भी अपने लॉट साइजेस को चेंज नहीं करना है। Fix your quantity for trading, मतलब अगर आपने एक लॉट से काम करना शुरू किया है, आपका कम से कम 90 दिन, 3 महीने तक आप एक लॉट से ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे। जब आपको लगे कि 3 महीने में आपने एक लॉट से बढ़िया पैसा बनाया, रेगुलर 500, 1000, 2000, 5000 जो भी आपको चाहिए बना पा रहे हैं कंफर्टेबली, लॉसेस बुक करके भी, प्रॉफिट लेके भी आप डिसेंट मनी बना रहे हैं, तो आप अपने एक लॉट को 2 लॉट पे जा सकते हैं। कोई जल्दबाजी नहीं है, बाजार कहीं नहीं जाने वाला है, market is not going anywhere. तो अगर आपको लगे कि आपके हाथ से छूट जाएगा, नहीं होगा। नंबर 4, फोमो के चक्कर में नहीं पड़ना। फोमो क्या है? Fear of missing out. आपको लगता है कि रमेश ने पैसा बना लिया, सुरेश ने पैसा बना लिया, मैं पैसे कब बनाऊंगा? तो भाई रमेश और सुरेश ने ना तो आपको आके बताना कि उन्होंने पैसा कैसे बनाया, स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं वो सोशल मीडिया पे आके कि हाँ मैंने ऐसा पैसा बनाया, मैंने वैसा पैसा बनाया। अरे भाई उसकी साइकोलॉजी क्या है? स्टॉक मार्केट में trading is 90% mindset and 10% of your skill. क्या आता है वो सिर्फ 10% है, 90% माइंडसेट है। क्योंकि ट्रेड लेने के बाद जो हवा टाइट होती है ना, वो आप ही जानते हो, हिल जाती है एकदम, दिल की धड़कन ना धड़ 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 कान तक सुनाई देती है। क्यों? जैसे ही आपने ट्रेड लिया वैसे ही आपके अगेंस्ट जाने लगा। रेड कैंडल का फॉर्मेशन होना स्टार्ट नहीं हुआ कि टेंशन आपके घर में आ जाती है। होता है ना, कमेंट सेक्शन में करके बताना, मेरे साथ हुआ है, सब चीजें झेली है मैंने। तो ये 4 रूल्स हैं, आपको इनको मनाना है।
पूरी कैपिटल नहीं लगानी, क्वांटिटी चेंज नहीं करनी, फोमो का शिकार नहीं होना, सेटअप के साथ काम करना है और एक strategy को बार बार चेंज नहीं करना। तो फाइव रूल्स हो गए, right. These five rules will make you a better trader. Hope to see you next video. Video पसंद आया हो, मेहनत पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक करके ही आगे बढ़ना। इस वीडियो की लाइक्स का टारगेट मिनिमम 500 है। नया चैनल है, 500 देंगे उसमें खुश हो जाऊंगा, 5000 देंगे तो मजा आ जाएगा। दोस्तों से शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ में घंटा दबा दीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कीजिए, नहीं तो नोटिफिकेशन शायद मिस हो सकती है। इस इंटरेस्टिंग वीडियो में मिलते हैं और तब तक के लिए take care, bye bye, keep testing, keep trading, keep earning. See you.